हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दोस्तों, आज सुनवाई थी सीईटी छप्पन सत्तावन जो ग्रुप है उसके ऊपर जो केस चल रहे हैं उनकी हियरिंग थी आज। लगातार मामला चला आ रहा है दोस्तों, लेकिन कोई समाधान नहीं निकल रहा है और बार बार बच्चे मिलकर या जो भी लोग हैं इससे जुड़े हुए वो बार बार प्रयास कर रहे हैं, बार बार अपनी मांग उठा रहे हैं कि इस भर्ती को जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर दिया जाए। यदि कैंसिल करना है तो कैंसिल कर दिया जाए और इसी के बेस पे आगे का प्रोसेस कंप्लीट करना है तो प्रोसेस कंप्लीट कर दिया जाए, लेकिन इस भर्ती को निपटा दिया जाए जितना जल्दी हो सके। लेकिन यहाँ पर hssc और साथ में हरियाणा सरकार हद से ज्यादा परेशान कर चुकी है युवाओं को। आज फिर नेक्स्ट डेट मांग ली है, पता नहीं कितनी सुनवाई हो चुकी है। उन सुनवाइयों में हर बार hssc की तरफ से, हरियाणा सरकार की तरफ से टाइम मांग लिया जाता है कि हमें और टाइम चाहिए, नेक्स्ट डेट दे दीजिए, नेक्स्ट डेट दे दीजिए। कितनी तारीख हरियाणा सरकार मांगेगी, कितनी तारीख hssc मांगेगा, कब तक युवाओं के साथ इस तरीके का जो मजाक है वो किया जाएगा। कैंसिल करना है तो कैंसिल कर दीजिए, इसी के बेस पे रिजल्ट निकालना तो रिजल्ट निकलवाने का प्रोसेस आगे कर दीजिए, कुछ तो कर दीजिए। लेकिन शायद हरियाणा सरकार को जो युवा है, जो यूथ है, इनको इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया है हरियाणा सरकार ने। तभी तो इतने दिन से कोई सुनने वाला नहीं है, कोई समझने वाला नहीं है। मैं तो यहां तक कहूंगा कि एक दो बच्चों ने जान भी दे दी, अपनी अपनी जिंदगी खत्म कर ली है इस hssc भर्तियों के पीछे। हालांकि कदम सही नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं जिम्मेवार तो ये hssc वाले हैं और ये हरियाणा सरकार है, ये जो सिचुएशन पैदा करी है। कुछ लोग आपस में ही अब लड़ने झगड़ने के ऊपर, कोई किसी को डांगर बोल रहा है, कोई किसी को नाग बोल रहा है। तो यहां पर कोई डांगर या कोई काला नाग इन भर्तियों को नहीं रुकवा रहा, बल्कि भर्ती रोको गैंग तो खुद सरकार है। अपने हक के लिए आप भी कोर्ट में जा सकते हो। कालिया नाग कोई ऐसा है जिसका आप बार बार नाम ले रहे हो, तो उसने अपने हक के लिए कोर्ट में गया था न्याय के खिलाफ, भाई अपनी बात रखने के लिए, और अदालत में जाने का सबका हक है, आप भी जा सकते हो, तो कालिया नाग क्यों नहीं जा सकता? उसने अपनी सिचुएशन देखी थी। अब कोई डांगर है तो डांगर ने अपना काम किया होगा। यहां पर डांगर और कालिया नाग जिम्मेवार नहीं है भर्तियों को रुकवाने के लिए। भर्तियों को रोकने वाली सिर्फ हरियाणा सरकार है। जब हरियाणा सरकार के मन में आएगा तब ये भर्तियां पूरी करेंगे, उससे पहले कुछ भी नहीं होगा।
और इसके लिए मैं पहले भी कहता आया हूं कि यदि भर्तियों के रोजगार के सिस्टम को ढंग से चलाना है तो सभी युवाओं को मिलकर इकट्ठा होना पड़ेगा, ना कि ग्रुप में बंटना होगा। कोई भर्ती कैंसिल वाला है, कई भर्ती पास वाला है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, अलग अलग तरीके से गुट बने हुए हैं। दो बच्चे वहां पे खड़े हैं उस मांग को लेकर, दो बच्चे वहां पे खड़े हैं उस मांग को लेकर, तीन बच्चे वहां पे खड़े हैं उस मांग को लेकर, एक मास्टर उनके साथ है, एक मास्टर उनके साथ है, एक मास्टर अपने घर पे बैठा हुआ है। जब तक सभी लोग एक मत के साथ, एक उद्देश्य के साथ इकट्ठा नहीं आएंगे तब तक बात नहीं बनेगी और तब तक ऐसे ही युवाओं को इग्नोर किया जाएगा। मैं बार बार बोलता हूं कि एक रजिस्टर्ड संगठन बना लो, जब तक ये चीज नहीं होगी तब तक सुधार नहीं होगा, तब तक ऐसे ही जब हरियाणा सरकार चाहेगी तब भर्तियां होगी, जब हरियाणा सरकार नहीं चाहेगी तो भर्तियां ऐसे ही सात सात साल, पांच पांच साल लटकती रहेगी। आज फिर hssc की तरफ से, जो हरियाणा सरकार की तरफ से वकील आए थे, उन्होंने टाइम मांग लिया कि हमें नेक्स्ट डेट दे दीजिए। जज साहब ने आसानी से डेट दे दी कि बाईस अप्रैल है जी। देखने से तो ऐसा लग रहा है कि सब कुछ आपस में मिला हुआ है, किसी को कालिया नाग बोला जा रहा है तो उसके पीछे जोड़ा जा रहा है, कांग्रेस ये काम करवा रही है। जब कोर्ट में ऐसे बार बार नेक्स्ट डेट नेक्स्ट डेट देखते आ रहे हैं तो लगता है कि कोर्ट भी अब इनके हाथ में है। सब लोग जो भर्तियों से रोजगार से जुड़े हुए हैं, सब लोग एक मंच पर आकर एक जगह इकट्ठा होकर अपनी बात को रखेंगे तो बात बन सकती है, अदरवाइज बात बनेगी नहीं। अब अगली सुनवाई बाईस अप्रैल को होगी और मैं पहले ही बोलता हूं कि आप इन कोर्ट केसों के चक्कर में मत पड़ो कि डेट कब मिली है, अरे क्या हुआ क्या नहीं। जब फाइनल आएगा तब पता चल जाएगा आपको, तब तक आप आगे की तरफ बढ़ जाइए। आपको पढ़ना है पढ़ाई कीजिए, काम करना है काम कीजिए। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।